ये जो सभी इलेक्ट्रिकल डिवाइस है, इन डिवाइस का इस्तेमाल करते हुए एक single phase submersible pump starter किस प्रकार से बनाएंगे इसके बारे में मैं आपको बताने वाला हूं। और जो मैं आपको wiring बताऊंगा, इस wiring में मैं किसी भी सर्किट डायग्राम को फॉलो नहीं करने वाला हूं। जब भी मैं कभी सर्किट डायग्राम का इस्तेमाल करता हूं तो उस समय मैं सर्किट डायग्राम को देख के उसके जैसे ही wiring को एक्सप्लेन करता हूं। लेकिन आज का वीडियो थोड़ा सा डिफरेंट होगा क्योंकि मुझे जैसा याद है पूरा का पूरा वैसा ही आपको एक्सप्लेन करूंगा। और आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और देखने के बाद मुझे ये बताइएगा कि कौन सा तरीका बेस्ट है wiring करने का। मैं जो आज के वीडियो में बताने जा रहा हूँ ये वाला तरीका, या फिर जो पिछला वीडियो जिसमें मैंने इस वाले submersible pump starter का wiring बताया था वो भी इस वाले सर्किट डायग्राम का इस्तेमाल करते हुए, कौन सा तरीका बेस्ट है ये मुझे बताइएगा कमेंट करके। दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी लोगों को धन्यवाद करना चाहूंगा क्योंकि आप लोगों ने बहुत सारा कमेंट किया इस वाले वीडियो में। मैंने वीडियो के लास्ट में कहा था कि कम से कम 50 कमेंट आना चाहिए, उसके बाद ही इस वाले starter का इस्तेमाल करके मैं wiring को एक्सप्लेन करूंगा। आप सभी लोगों ने उस वीडियो में बहुत सारा प्यार दिया, इसीलिए मैं इस वाले starter का इस्तेमाल करके पूरा wiring को एक्सप्लेन करने जा रहा हूं। तो दोस्तों इस वाले starter का wiring करने के लिए हमें सेम कंपोनेंट का इस्तेमाल करना पड़ेगा, जैसे कि हमें एक starting capacitor, एक Running Capacitor का इस्तेमाल करना पड़ेगा, एक Contactor, एक कंट्रोल MCB, इसके बाद Ammeter, voltmeter. अभी के टाइम पे हम डिजिटल वाली voltmeter Ammeter का इस्तेमाल करेंगे। पिछले वाले वीडियो में हमने एनालॉग वाली इस्तेमाल किए थे, लेकिन इस वाले वीडियो में हम डिजिटल वाली voltmeter Ammeter का इस्तेमाल करेंगे। इसके अलावा हमें चाहिए start push button, stop push button, indication lamp और कुछ माउंटिंग करने के लिए फ्रेम चाहिए। इसके अलावा एक टर्मिनल ब्लॉक चाहिए। तो इन सभी को मैं क्या करता हूं कि जो मेरा डिस्ट्रीब्यूशन बॉक्स है इसमें माउंट कर देता हूं। इसके बाद मैं आपको wiring को एक्सप्लेन करना स्टार्ट कर दूंगा। तो ये जो मेरा single phase का starter वाली बॉक्स है, इस बॉक्स के ऊपर मैं सभी इलेक्ट्रिकल डिवाइस को माउंट कर दिया। तो ये जो सभी इलेक्ट्रिकल डिवाइस है इनका हमें wiring करना है। तो wiring करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना होगा, जो आपका यहाँ पे टर्मिनल ब्लॉक है, इस टर्मिनल ब्लॉक का जो पहला नंबर का टर्मिनल है, इस टर्मिनल पे जो आपका इनकमिंग पावर सप्लाई होगा, जैसे कि मैं इनकमिंग पावर सप्लाई के लिए ये वाला जो प्लग टॉप है इसका इस्तेमाल कर रहा हूं। तो इस प्लग टॉप का जो फेज सप्लाई वाली वायर है इसको लाके पहले नंबर का टर्मिनल पे इसको कनेक्ट करना होगा। तो मैंने इसको यहाँ पे कनेक्ट कर दिया। सेकेंड वाले टर्मिनल पे न्यूट्रल सप्लाई कनेक्ट करना होगा, तो इसको ले जाके मैंने दो नंबर टर्मिनल पे कनेक्ट कर दिया। अब इसके बाद आपको क्या करना है, ये जो दोनों Capacitor है, एक Capacitor होता है आपका Running Capacitor और दूसरा होता है starting Capacitor. अब यदि आपको यहाँ पे आइडेंटिफिकेशन करना है कि कौन सा starting है कौन सा रनिंग, तो सिंपली आप ये देख लीजिए कि इस Capacitor का वैल्यू ज़्यादा है। जैसे कि ये वाला जो Capacitor है, ये Capacitor साइज में भी बड़ा है, साथ ही साथ में इसका जो वैल्यू है आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा गया है 120 बाई 150 माइक्रोफैराड। मतलब कि ये वाला जो Capacitor है, इस Capacitor का वैल्यू इस वाले Capacitor मतलब कि 50 माइक्रोफैराड वाली जो Capacitor है इससे ज़्यादा है। तो जिस Capacitor का वैल्यू ज़्यादा होगा वो Capacitor आपका starting वाली Capacitor होगा।
छोटा capacitor आपका Running Capacitor होता है। अभी के टाइम पे मैं जितने भी इलेक्ट्रिकल डिवाइस इस्तेमाल कर रहा हूँ, जैसे कि capacitor, Contactor और जो मेरा डिजिटल वाली voltmeter, Ammeter है, इन सभी को प्रिस्कॉन कंपनी के द्वारा बनाया गया है। ये जो कंपनी है, ये कंपनी capacitor, Contactor और Ammeter, voltmeter, push button को मैन्युफैक्चर करती है। इस कंपनी का जो प्रोडक्ट है उस प्रोडक्ट का क्वालिटी बहुत ही अच्छा खासा है, इसलिए मैं इस कंपनी का प्रोडक्ट इस्तेमाल कर रहा हूँ। यदि आप भी इस प्रकार का starter को बनाना चाहते हैं या फिर आपका जो starter है उसमें कोई भी इलेक्ट्रिकल डिवाइस खराब हो जाता है, तो इस कंडीशन में आप प्रिस्कॉन कंपनी का voltmeter, ammeter, panel, push button, contactor और capacitor को बाई कर सकते हो। किस प्रकार से बाई करना है पूरा डिटेल मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, वहां पे आपको मोबाइल नंबर मिल जाएगा, उस पर कॉल करके आप डायरेक्टली बाई कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, अब ये जो दोनों capacitor है, इन capacitor का एक एक वायर आप ले लीजिए। मैं अभी के टाइम पे इन दोनों वायर को लेता हूं और इन दोनों को आपस में ट्विस्ट कर देता हूं। इस प्रकार से आपको यहाँ पे दो वायर को आपस में जोड़ देना है। अब ये जो दो वायर आपने ट्विस्ट किए हो, इस वायर को ले जाके जो आपका यहाँ पे टर्मिनल ब्लॉक है, इस टर्मिनल ब्लॉक का जो तीसरा नंबर का टर्मिनल होता है, जैसे कि आप यहाँ पे काउंट करोगे वन टू थ्री, ये जो तीसरा नंबर का टर्मिनल होता है, इस टर्मिनल के साथ आपको इस वायर को कनेक्ट करना होगा। जिस वायर को आपने ट्विस्ट किए, इस वायर को लाके तीसरे नंबर टर्मिनल पे कनेक्ट कर दीजिए। तो मैं डायरेक्टली इसको कनेक्ट कर देता हूँ। ये वाला जो तीसरा टर्मिनल होता है, इस टर्मिनल के द्वारा मोटर का जो रनिंग वाइंडिंग होती है, उस वाइंडिंग को पावर सप्लाई प्रोवाइड किया जाता है। तो इसी वाले टर्मिनल के साथ आपको इस वाले वायर को कनेक्ट करना होगा। अब यहाँ पे आपको क्या करना होगा कि जो आपका Running Capacitor है, जैसे कि छोटा वाला जो capacitor है, इस capacitor का जो एक वायर होगा, इस वायर को ले जाके जो चौथा नंबर का टर्मिनल है, मतलब कि आपके मोटर को जो स्टार्टिंग वाली पावर सप्लाई जाती है, उस पावर सप्लाई को प्रोवाइड करने के लिए इस वाले capacitor का दूसरा वायर इस्तेमाल किया जाएगा। इस वायर को ले जाके आपको चौथे नंबर के टर्मिनल के साथ कनेक्ट करना होगा। मैंने इसको कनेक्ट कर दिया। तो ये जो दोनों capacitor, इन capacitor का हमने तीन वायर कनेक्ट कर दिए। अब केवल हमारे पास में एक वायर है, ये वाली। ये जो वायर होगा, ये जो स्टार्टिंग वाली, ये जो वायर होगा, ये वायर जाके आपके push button के साथ कनेक्ट होगा। मतलब कि इस push button का जो एक टर्मिनल होता है, जैसे कि आप देखोगे यहाँ पे जो push button है, इसके बैक साइड में मैंने दो एलिमेंट को कनेक्ट किया हूँ। एक एलिमेंट के साथ में आपको इस वाले वायर को ले जाके कनेक्ट करना होगा। तो कैसे कनेक्ट करेंगे इसको देख लेते हैं। ये वाला वायर थोड़ा सा छोटा है तो इसके साथ में एक वायर को मैं कनेक्ट कर देता हूँ इस प्रकार से। तो ये वाला जो वायर है, इस वायर को ले जाके जो हमारा push button है, इस push button के किसी भी एक टर्मिनल के साथ इसको कनेक्ट कर देना होगा। अब ये जो Contactor है, इस Contactor का हम कनेक्शन करना स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, जो मेरे पास में Contactor है, ये Contactor टू पोल वाली है, मतलब कि इसमें टोटल चार टर्मिनल है जिसमें हमें इनकमिंग पावर सप्लाई और आउटगोइंग पावर सप्लाई कनेक्ट करना है। तो फर्स्ट वाला जो टर्मिनल है, इस टर्मिनल के साथ मैं एक रेड वायर को कनेक्ट कर देता हूँ। रेड वायर का इस्तेमाल किया जाएगा फेज सप्लाई के लिए। इसके बाद सेकंड वाले टर्मिनल पे ब्लैक वायर को कनेक्ट कर देता हूँ। ब्लैक वायर जो होगा इसका इस्तेमाल किया जाएगा न्यूट्रल सप्लाई के लिए। अब ये जो फेज सप्लाई वाली वायर है, इस वायर को लाके जिस पॉइंट पे आपने दो वायर को ट्विस्ट करके कनेक्ट किए थे, मतलब कि जो तीसरा नंबर का टर्मिनल है उस टर्मिनल पे इस वायर को कनेक्ट करना होगा। तीसरे वाले टर्मिनल का इस्तेमाल किया जाता है मोटर के रनिंग वाइंडिंग को पावर सप्लाई प्रोवाइड करने के लिए, तो इसी वाले टर्मिनल के साथ मैं इस वायर को कनेक्ट कर देता हूँ। अब ये जो ब्लैक वाली वायर है इस वायर को ले जाके जो लास्ट वाली टर्मिनल है इस टर्मिनल के साथ इसको कनेक्ट करना होगा। ये जो लास्ट वाली टर्मिनल है इस टर्मिनल का इस्तेमाल किया जाता है मोटर का जो कॉमन टर्मिनल है उस टर्मिनल को पावर सप्लाई देने के लिए। मोटर का जो कॉमन टर्मिनल होता है उस पर हमें न्यूट्रल सप्लाई प्रोवाइड करना होता है, इसीलिए मैंने यहाँ पे ब्लैक वाले वायर को लाके कनेक्ट कर दिया, जिससे कि न्यूट्रल पावर सप्लाई इस वायर के जरिए मोटर को चला जाए। ठीक है, तो दोस्तों जो single phase का submersible पंप होती है उस पंप को हमें फेज सप्लाई, न्यूट्रल सप्लाई, इसके अलावा Capacitor के द्वारा पावर सप्लाई प्रोवाइड करना होता है। तो फेज सप्लाई तो यहाँ से जाएगा, न्यूट्रल सप्लाई इस पॉइंट से जाएगा, और जो Running Capacitor, ये capacitor directly power supply provide करेगा, जिसका कनेक्शन हमने ऑलरेडी कर दिए। starting Capacitor को इनपुट पावर सप्लाई के लिए हमने इस वायर को इस पॉइंट पे कनेक्ट कर दिए हैं, और इस Capacitor का जो दूसरा वायर है इसको ले जाके हमने जो हमारा start push button है इस push button को इनकमिंग पावर सप्लाई प्रोवाइड करके रखे हैं। तो अभी के टाइम पे हमें क्या करना होगा कि जो push button है इस push button के द्वारा पावर सप्लाई को ले जाके जो starting वाली वाइंडिंग है उस वाइंडिंग को पावर सप्लाई प्रोवाइड करने के लिए कनेक्शन करना होगा। तो इसके लिए मैं यहाँ पे येलो वायर का इस्तेमाल करता हूँ। ये जो येलो वायर है इस वायर को ले जाके push button के एक टर्मिनल पे कनेक्ट कर दूंगा। जिस वाले एलिमेंट के साथ हमने Capacitor वाले वायर को कनेक्ट किए थे उसी एलिमेंट का जो दूसरा टर्मिनल है उसके साथ हमें एक वायर को कनेक्ट करना होगा। अब इस वायर का जो दूसरा सिरा है इसको ले जाना है और इसको ले जाके ये जो टर्मिनल ब्लॉक है इस ब्लॉक का जो चौथा नंबर का टर्मिनल है इस टर्मिनल के साथ इस वायर को कनेक्ट करना होगा। मैं यहाँ पे इसको कनेक्ट कर देता हूँ। दोस्तों अभी तक जो मैंने आपको कनेक्शन बताया इस कनेक्शन में देखिए मैंने क्या किया कि जो मेरा मोटर है इस मोटर को Capacitor के द्वारा पावर सप्लाई प्रोवाइड करने के लिए और जो फेज सप्लाई है और जो न्यूट्रल सप्लाई है इस पावर सप्लाई को प्रोवाइड करने के लिए केवल कनेक्शन किया हूं। मतलब कि मैंने इतना कनेक्शन आपको बता दिया। अब ये जो Contactor, मतलब कि ये वाला जो Contactor है इस Contactor को हमें इनपुट पावर सप्लाई प्रोवाइड करना है। इनपुट पावर सप्लाई प्रोवाइड करने के लिए हमें क्या करना होगा कि जो हमारा पहला नंबर का टर्मिनल है जिसपे हमने इनकमिंग पावर सप्लाई का फेज सप्लाई वाली वायर कनेक्ट किए हैं उस वाले टर्मिनल के साथ हमें एक वायर को कनेक्ट करना होगा। अब इस वायर का जो दूसरा सिरा है इसको लेके जाना है और इसको ले जाके सबसे पहले तो MCB के साथ कनेक्शन करना होगा। MCB का इस्तेमाल हम ओवरलोड के लिए, इसके अलावा पावर सप्लाई को चालू बंद करने के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, इसलिए सबसे पहले पावर सप्लाई इसी में जाना चाहिए। ओके, तो ये जो वायर है इसको ले जाके MCB के साथ कनेक्ट कर देता हूँ। अब इस MCB का जो दूसरा टर्मिनल है इस टर्मिनल के साथ एक वायर को कनेक्ट कर देता हूँ। अब इस वायर से जो पावर सप्लाई जाएगा वो जाएगा Contactor के इनपुट टर्मिनल पे, लेकिन इसके बीच में हमें Ammeter का भी कनेक्शन करना है। तो Ammeter का कनेक्शन करने के लिए हमें क्या करना होगा, ये जो डिजिटल वाली मीटर है इस मीटर में आप देखोगे यहाँ पे सीटी दिया गया है, आप देख सकते हो इसके बीच में होल है, तो इसी के अंदर से आपको वायर को लेके जाना होगा। तो मैं इस वायर को इस तरह से इंसर्ट कर देता हूं, आप देख सकते हैं वायर मेरा चला गया। अब इस वायर को लेके जाना है और इसको ले जाके डायरेक्टली जो हमारा Contactor है इस Contactor के पहले नंबर टर्मिनल के साथ इसको कनेक्ट करना होगा। तो मैं इसको कनेक्ट कर देता हूं।
तो इस Contactor को मैंने फेज सप्लाई तो प्रोवाइड कर दिया, न्यूट्रल सप्लाई प्रोवाइड करना है तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा कि ये जो सेकंड नंबर का टर्मिनल है, इस टर्मिनल पे एक वायर को कनेक्ट करना होगा। अब इस वायर का जो दूसरा सिरा है इसको लेके जाना है और इसको ले जाके जो सेकंड वाला टर्मिनल है इस टर्मिनल के साथ इसको डायरेक्टली कनेक्ट करना होगा। तो मैं यहाँ पे इसको कनेक्ट कर देता हूँ। तो अभी तक जो wiring किया गया इस wiring में यदि आप पावर सप्लाई को कनेक्ट करने के बाद क्या करते हो कि जो push button है इसको प्रेस करते हो और मैनुअली ये जो Contactor है इसको यहाँ पे प्रेस करते हो तो आपका मोटर चालू हो जाएगा। यानी कि जो मोटर को पावर सप्लाई प्रोवाइड करना था उस पावर सप्लाई को प्रोवाइड करने के लिए हमने कनेक्शन कर दिए। अभी के टाइम पे हमें इस वाले push button का इस्तेमाल करना है मोटर को चालू करने के लिए। तो इस Contactor को चालू बंद करने के लिए wiring कैसे करेंगे इसको भी समझ लेते हैं। तो कनेक्शन करने के लिए आपको क्या करना होगा कि जो आपका start push button है इसको सबसे पहले पावर सप्लाई प्रोवाइड करना होगा। यदि आप DOL starter का wiring देखोगे तो उस wiring में क्या होता है, यदि आपको Contactor को चालू करना है सबसे पहले power supply stop push button में जाएगा, इसके बाद start push button में जाएगा। लेकिन अभी के टाइम पे जो हमारे पास में Contactor है ये Contactor टू पोल वाली है और टू पोल वाले जो Contactor होता है इसमें आपको NO NC contact नहीं मिलेगा। यदि आपके Contactor में NO contact नहीं है तो होल्डिंग सर्किट आप नहीं बना पाओगे। तो होल्डिंग सर्किट बनाने के लिए हमें थोड़ा सा जुगाड़ लगाना पड़ता है और जुगाड़ लगाने के लिए हमें क्या करना होगा कि जो हमारा push button है, इस push button में जो start push button है इसको सबसे पहले पावर सप्लाई प्रोवाइड करना होगा। तो कैसे प्रोवाइड करेंगे इसको समझ लेते हैं। देखिए आपको क्या करना होगा कि जो आपका MCB है, MCB का जो आउटपुट टर्मिनल है, जिस टर्मिनल पे आपको फेज सप्लाई मिलेगा, MCB को चालू करने के बाद उस वाले टर्मिनल के साथ आपको एक वायर को कनेक्ट करना होगा। अब ये जो वायर है इस वायर को लाके मैं क्या करता हूँ, जो मेरा start push button है इस वाले push button के एक टर्मिनल पे इसको कनेक्ट कर दूंगा। इस वाले टर्मिनल के साथ मैं इसको कनेक्ट कर देता हूँ। अब ये जो push button है इस push button का जो आउटपुट टर्मिनल है यहाँ से वायर को लूप करके stop push button को पावर सप्लाई प्रोवाइड करना होगा। तो इसके लिए मैं एक छोटा सा वायर इस्तेमाल करता हूँ, इस वायर को इस वाले पॉइंट पे कनेक्ट कर देता हूँ। अब इस वायर का जो दूसरा सिरा है इसको ले जाके stop push button को पावर सप्लाई देना है। तो मैं यहाँ पे इसको भी कनेक्ट कर देता हूँ जिससे कि stop push button को पावर सप्लाई मिल जाए। अब ये जो stop push button है इसके आउटपुट टर्मिनल पे आप एक वायर को कनेक्ट कर दीजिए। अब इस वायर का जो दूसरा सिरा है इस वाले को ले जाके Contactor को चालू करने के लिए पावर सप्लाई देना होगा। तो Contactor का जो A1 terminal होता है उस टर्मिनल पे हमें फेज सप्लाई प्रोवाइड करना होता है। तो इस वाले वायर को मैं लेके जाता हूँ और इसको ले जाके Contactor का जो A1 terminal है, जैसे कि यहाँ पे आप देखोगे नीचे में तो दो टर्मिनल दिया गया है, आप देख सकते हैं यहाँ पे एक और दो टर्मिनल है। तो ये जो दो टर्मिनल है इस पे आप यदि देखोगे तो एक जगह पे आपको A1 लिखा हुआ मिल जाएगा, दूसरे पे A2 लिखा हुआ मिल जाएगा। जहां पे A1 लिखा हुआ है उस टर्मिनल पे आप फेज सप्लाई वाले वायर को ले जाके कनेक्ट कर दीजिएगा। अब जो यहाँ पे सेकंड वाली टर्मिनल मतलब कि A2 terminal जो है उस पे हमें न्यूट्रल सप्लाई देना है। तो हम क्या करेंगे, ये जो यहाँ पे न्यूट्रल सप्लाई कनेक्ट है इसी के साथ में एक वायर को लूप करके उसको न्यूट्रल सप्लाई प्रोवाइड कर देंगे। तो इस वाले टर्मिनल को मैं थोड़ा सा तो इस वाले टर्मिनल को मैं थोड़ा सा लूज कर देता हूँ और इसके साथ में एक वायर का लूपिंग कर देता हूँ इस प्रकार से। वायर का लूपिंग करने के बाद इस वायर का जो दूसरा सिरा है इसको ले जाके A2 terminal के साथ डायरेक्टली कनेक्ट कर देता हूँ। ओके, तो मैंने न्यूट्रल सप्लाई वाले वायर को भी कनेक्ट कर दिया।
अब ये जो Contactor है, इस Contactor को होल्ड करने के लिए होल्डिंग सर्किट बनाना है। तो होल्डिंग सर्किट बनाने के लिए मैं ये वाला वायर इस्तेमाल कर लेता हूँ। ये जो वायर है, इस वायर को ले जाके जो Contactor का आउटपुट टर्मिनल पे फेज सप्लाई इस्तेमाल किया गया है, उसी फेज सप्लाई के साथ इसको कनेक्ट करना होगा। ध्यान दीजिएगा, इस वायर को केवल आप फेज सप्लाई पे कनेक्ट करिएगा। यदि आप गलती से न्यूट्रल सप्लाई वाले वायर के साथ में इसको कनेक्ट कर दोगे तो इस कंडीशन में शॉर्ट सर्किट हो सकता है। तो आपको यहाँ पे ध्यान देना है कि ये वाला जो वायर है, इस वायर को आपको फेज सप्लाई के साथ ही कनेक्ट करना होगा। अब इस वायर का जो दूसरा सिरा है, इसको लेके आना है और ये जो हमारा stop push button है, इस वाले push button को जो इनकमिंग पावर सप्लाई प्रोवाइड किया गया है, उसी पावर सप्लाई के साथ में इस वायर को कनेक्ट करना होगा। तो अभी के टाइम पे जो हमारा Contactor है, इस Contactor को चालू बंद करने के लिए कनेक्शन तो हमने कर दिए। अब हमें केवल ये वाला जो Digital Ammeter voltmeter है, इसके द्वारा वोल्टेज को मेजर करने के लिए, साथ ही साथ में इसका जो डिस्प्ले इसको चालू करने के लिए पावर सप्लाई प्रोवाइड करना होगा। इस वाले मीटर को फेज सप्लाई हमें MCB के द्वारा प्रोवाइड करना है। तो मैं इस वाले वायर को यहाँ पे कनेक्ट कर देता हूँ और इस वायर के दूसरे सिरे को ले जाके MCB का जो आउटपुट टर्मिनल है उसके साथ कनेक्ट कर देंगे। अब मुझे केवल इस मीटर को न्यूट्रल सप्लाई प्रोवाइड करना होगा। तो न्यूट्रल सप्लाई के लिए मैं चाहूँ तो यहाँ से डायरेक्टली प्रोवाइड कर सकता हूँ या फिर Contactor के द्वारा भी प्रोवाइड कर सकता हूँ। इस वाले मीटर को न्यूट्रल सप्लाई प्रोवाइड करने का बेस्ट तरीका यह रहेगा कि इस वाले टर्मिनल पे आप एक वायर को कनेक्ट कर दीजिए और इस वायर के दूसरे सिरे को लेके जाइए और जो आपका सेकंड वाला टर्मिनल है जहां पे आपने न्यूट्रल सप्लाई कनेक्ट करके रखे हैं उसी वाले टर्मिनल के साथ इसको कनेक्ट कर दीजिए। मतलब कि न्यूट्रल सप्लाई आप सेकंड वाले टर्मिनल के द्वारा प्रोवाइड कर दीजिए। मैं यहाँ पे इस वाले वायर को सेकेंड वाले टर्मिनल पे कनेक्ट कर देता हूँ। अब ये जो हमारा इंडिकेशन लैंप है, इस इंडिकेशन लैंप का हमें कनेक्शन करना है। तो इसका कनेक्शन करना बहुत ही सिंपल है। हम क्या कर सकते हैं कि जो हमारा आउटपुट टर्मिनल है, मतलब कि Contactor का जो आउटपुट पावर सप्लाई है, उसी पावर सप्लाई को ले जाके यहाँ पे कनेक्ट कर दें। जैसे कि आप देख सकते हो ये वाला जो वायर है, इस वायर को हमने Contactor के आउटपुट टर्मिनल पे कनेक्ट किए हैं। इस वाले टर्मिनल पे फेज सप्लाई जब भी आएगा, जब हमारा Contactor ऑन हो, मतलब कि मोटर जब रन होगा, तभी इस पॉइंट पे पावर सप्लाई आएगा। तो इसी वाले वायर के साथ में हम एक वायर को लूप कर देते हैं। मतलब कि जो हमारा stop push button है, इसको जो पावर सप्लाई प्रोवाइड किया गया है, उसी पावर सप्लाई के द्वारा एक वायर को लूपिंग करना होगा। तो इस वाले टर्मिनल पे मैं इस वायर को कनेक्ट कर दिया और इसको कनेक्ट करने के बाद इस वायर का जो दूसरा सिरा है, इसको ले जाके जो इंडिकेशन लैंप है, इस इंडिकेशन लैंप को पावर सप्लाई प्रोवाइड कर दूंगा। अब जो सेकंड टर्मिनल है, इस टर्मिनल पे हमें न्यूट्रल सप्लाई प्रोवाइड करना होगा, जिससे कि इंडिकेशन लैंप ग्लो हो सके। तो न्यूट्रल सप्लाई के लिए मैं यहाँ पे एक छोटा सा वायर का लूपिंग इस्तेमाल करता हूँ। इस वायर का जो एक सिरा है, इसको मैं इस वाले पॉइंट पे डायरेक्टली कनेक्ट कर दूंगा। अब इस वायर का जो दूसरा सिरा है, इसको लेके जाएंगे और जो यहाँ पे न्यूट्रल सप्लाई कनेक्ट किया गया है, इसी के साथ इस वायर को भी कनेक्ट कर देता हूँ। तो मैंने इस वायर को इस पॉइंट पे कनेक्ट कर दिया और इसको कनेक्ट करने के बाद starter का पूरा wiring कंप्लीट हो चुका है। दोस्तों, wiring करने के टाइम पे आपको केवल ये ध्यान देना है कि जो आपका मोटर का टर्मिनल होता है, उस टर्मिनल पे Capacitor का कनेक्शन सही तरीके से करिएगा। आपको क्या करना होता है कि जो आपका Running Capacitor है, इस Capacitor को तीसरे नंबर और चौथे नंबर टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर दीजिए।
starting capacitor से जो पावर सप्लाई आता है उस पावर सप्लाई को push button के साथ इसलिए कनेक्ट करना पड़ता है क्योंकि हम push button को प्रेस करेंगे उसके बाद ही पावर सप्लाई हमारा मोटर के स्टार्टिंग वाइंडिंग में जाना चाहिए। इसके अलावा जो लास्ट वाली टर्मिनल होती है उस पर हमें न्यूट्रल सप्लाई प्रोवाइड करना होता है। इसके बाद जो भी आपके पास में Contactor हो उस Contactor को चालू बंद करने के लिए DOL starter बना दीजिए, कनेक्शन हो जाएगा। अब इसके बाद में जो आपका मीटर है, मतलब कि voltmeter, Ammeter, उनका कनेक्शन आप सिंपली कर दीजिए। यदि आपके पास में डिजिटल वाली Ammeter, voltmeter है तो इस कंडीशन में इस मीटर को आप फेस न्यूट्रल दे दीजिए और जो आपका फेस सप्लाई वाली वायर है उस वायर को सिटी के अंदर से लेके चले जाइए। यदि आपके पास में एनालॉग वाली मीटर है तो इस कंडीशन में Ammeter को सीरीज में और voltmeter को पैरेलल में कनेक्ट कर दीजिएगा, कनेक्शन कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब ये जो starter है इसका वर्किंग हम देख लेते हैं। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ कि जो मेरा यहाँ पे पावर सप्लाई है इसको ऑन कर देता हूँ। पावर सप्लाई को ऑन करने के बाद MCB को ऑन करना पड़ेगा। MCB को ऑन करने के बाद आप देख सकते हो यहाँ पे वोल्टेज शो किया जा रहा है 246 वोल्ट अभी के टाइम पे है। करंट अभी शो नहीं कर रहा क्योंकि हमारा Contactor अभी के टाइम पे ऑफ कंडीशन में है। push button को प्रेस करता हूँ, यहाँ पे मेरा जो मोटर है मतलब कि लैंप जो है वो ऑन हो गया। आप देख सकते हो मैंने लैंप का कनेक्शन किया था मोटर की जगह पे, तो मेरा जो मोटर है वो ऑन हो चुका है। और जो यहाँ पे Digital Meter है इसमें यदि आप देखोगे अभी के टाइम पे यहाँ पे करंट दिखाया जा रहा है 0.1 एम्पियर, मतलब कि 0.1 एम्पियर करंट अभी फ्लो हो रहा है मेरे इस लैंप में। ठीक है, अब यदि मुझे मोटर को ऑफ करना है तो सिंपली stop push button को प्रेस करके मोटर को ऑफ कर सकता हूं। तो आप देख सकते हो start push button को प्रेस करने से motor on, stop push button को प्रेस करने से मोटर ऑफ। दोस्तों यदि आप खुद का starter बनाना चाहते हैं और starter बनाने के लिए यदि आपको इलेक्ट्रिकल डिवाइस चाहिए जैसे कि इलेक्ट्रिकल पैनल, आपका मीटर, MCB, push button, इसके अलावा Capacitor, Contactor, जो भी चीज आपको चाहिए यदि आप बाय करना चाहते हो तो आप प्रिस्कॉन कंपनी का जो Ammeter, voltmeter, Capacitor है उसको आप बाय कर सकते हो। इस कंपनी का जो प्रोडक्ट है, प्रोडक्ट बहुत ही अच्छा क्वालिटी का है, इसीलिए मैं यहाँ पे इस्तेमाल कर रहा हूँ। तो यदि आपको भी starter बनाना है तो इस कंपनी का जो प्रोडक्ट है उसको आप बाय कर सकते हो। यदि आप प्रोडक्ट को बाय करना चाहते हो तो आपको मोबाइल नंबर स्क्रीन पे दिख रहा होगा, उस नंबर पे आप कॉल करके बाय कर सकते हो। नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। दोस्तों मैंने जो पिछला वीडियो बनाया था वो वीडियो अच्छा था या फिर ये वाला वीडियो, प्लीज कमेंट करके मुझे बताइएगा, मैं आपके कमेंट का वेट करूंगा। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों मैं इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करता हूं। I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा और यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।